एड़ियों के फटने के रीजंस को अगर हम कैटेगराइज करना चाहें तो तीन मेजर रीजंस बनते हैं। सबसे पहला हो सकता है एज, दूसरा होता है ट्रॉमा और तीसरा होता है लैक ऑफ मेंटेनेंस। अगर आपकी एड़ियों के फटने का रीजन है एज या ट्रॉमा तो आपको इमीडिएटली डर्मेटोलॉजिस्ट से मिलना चाहिए और डिस्कस करना चाहिए आपका केस कि क्या पैथोलॉजिकल प्रोसेस है जिसकी वजह से ये न्यूसेंस आपके पैरों में हो रहा है और इसको जल्द से जल्द फिक्स करना चाहिए। लेकिन अगर आपके एड़ियों के फटने का रीजन है लैक ऑफ मेंटेनेंस तो आज के वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा असरदार कारगर हो सकती है, क्योंकि मैं बहुत सारे रीजंस, उनके कॉरेस्पॉन्डिंग सोल्यूशंस और बहुत सारे प्रिकॉशनरी मेजर्स बता रही हूँ जिनको अगर आप अपने लाइफस्टाइल का पार्ट बनाते हैं तो सबसे पहले तो ये परेशानी आपको होगी ही नहीं, और अगर हो भी जाती है तो बहुत आसानी से क्योरेबल हो जाएगी। रेडी एवरीबॉडी? आइए जानते हैं what all needs to be done. नमस्कार और स्वागत करती हूँ अपने पूरे परिवार का उनके अपने चैनल preity prerna पर, जहाँ पर आज हम बात कर रहे हैं आपकी फीट हेल्थ के बारे में, आपके पैरों को खूबसूरत बनाने के लिए। आज के वीडियो उन लोगों के लिए बहुत कारगर हो सकती है जिनकी एड़ियां फटी हुई हैं, जिनको सर्दियों में फ्रॉस्ट बाइट्स हो जाते हैं। फ्रॉस्ट बाइट्स की वजह से अगर आपके जो टोज हैं वो काफ़ी काले दिखने लगे हैं, उनकी जो स्किन है, जो सतह है वो काफ़ी झुलसी हुई दिखती है, हमेशा आपके पैरों में क्रैक्स दिखते हैं। इन शॉर्ट आपके पैरों की जो फीट है उनकी हेल्थ डिटरिएट हो रखी है। तो आज जो लाइफस्टाइल चेंजेस मैं आपको बता रही हूँ, जो तरीके मैं आपको बता रही हूँ, इनको अडॉप्ट करने से आपके पैर ना केवल खूबसूरत दिखेंगे अपितु वो हेल्दी हो जाएंगे और ऐसी परेशानियां इन द लॉन्ग रन आपको होंगी ही नहीं। सबसे पहला रीज़न किसी भी प्रकार की पैरों की परेशानी का होता है कि आप नंगे पैर चलते हैं। देखिए, ये मुझे भी आदत है कि गर-, गर्मियों में जब बहुत ज़्यादा गर्म होता है तो बॉडी टेम्परेचर भी हाई होता है, तो दिल करता है कि हम नंगे पैर ही चल लेते हैं, यू नो दैट ठंडा फर्श looks really nice at that point of time. लेकिन गोइंग बेयर फुट यानी कि नंगे पांव चलना आपके पैरों की हेल्थ के लिए any ways is not okay. देखिए, आज सिर्फ सुन लीजिए, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आज से इंप्लीमेंट करना शुरू कर दीजिए, लेकिन जस्ट अपने दिमाग में रखिए कि थोड़ी सी भी धूल, हम झाड़ू लगाते हैं, पोछा लगाते हैं, उसके बाद ही हम देख सकते हैं कि फर्श में कितना धूल दिखती है, है कि नहीं? हम स्पेशली जो एनसीआर रीजन में रहते हैं, स्पेशली जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में रहते हैं, हम सभी जानते हैं कि कितनी धूल हमारे आसपास है जो कि आपके पैरों में डायरेक्टली लग जाती है और उसके बाद पैर ठीक से धुलते तक नहीं हैं, नॉट फ्रीक्वेंटली, राइट? तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप comfortable slippers every single time पहने। इसको एक आदत बना लीजिए अगर नहीं है ऑलरेडी तो, कि आपको बेयर फुट चलना ही नहीं है, घर में भी नहीं, बाहर तो चलना ही नहीं चाहिए पर घर में भी नहीं। एड़ियों के फटने का रीज़न नंबर दो हो सकता है डिहाइड्रेशन। और डिहाइड्रेशन का मतलब यहाँ पर सिर्फ पानी की कमी नहीं है। अगर आपके शरीर में कोई क्रॉनिक प्रॉब्लम है जैसे कि ओबेसिटी है, डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, तो आपके शरीर में पानी की खपत ऑलरेडी ज़्यादा हो जाती है और, अ, स्किन सेल्स अपना मॉइस्चर, अपना हाइड्रेशन लूज करने लगते हैं। इसीलिए एडिक्वेट अमाउंट ऑफ पानी तो आपको पीना ही चाहिए। सोल्यूशन बता रही हूँ, आपको सीजनल फ्रूट्स खाने चाहिए, आपको additional ways of moisturising your skin cells, इस पर ध्यान देना चाहिए।
अगर आपके शरीर में ओमेगा थ्री सिक्स नाइन की कमी होगी, जो कि फैटी एसिड्स होते हैं, जो कि आपकी स्किन को, आपकी बॉडी को प्लम्पनेस देते हैं, तो भी आपको ये समस्या हो सकती है। इसीलिए अपनी बॉडी को हाइड्रेट रखना, मॉइस्चराइज रखने के लिए आपको पानी पीना चाहिए एडिक्वेटली जब प्यास लगे, आपको सीजनल फ्रूट्स खाने चाहिए, आपको हेल्दी डाइट लेनी चाहिए। मेक श्योर कि आप किसी भी, जो भी आपके शरीर में परेशानी है उसको लुकआउट कर रहे हैं, उसको नज़रअंदाज नहीं करना है। Third reason could be wearing open footwear, यानी कि खुली हुई, अब चप्पलें तो खुली हुई होती हैं, कैसे उसको बंद किया जाए। जब तक आपकी जो फटी हुई एड़ियां हैं, आपकी जो क्रैक्ड टोज हैं, वो फिक्स नहीं हो जाते हैं, प्लीज़ मेक श्योर कि आप हमेशा फुल्ली कवर्ड, जो कि आपके पैरों को पूरी तरह से कवर करे, ऐसे फुटवेयर्स में इन्वेस्ट कीजिए। अगर आप किसी भी प्रकार से ओपन फुटवेयर पहनते हैं तो आपकी जो करंट समस्या है उसमें आप एड ऑन करते रहते हैं, फिर आप कितनी भी क्रीम लगा लीजिए, कितना भी देखभाल कर लीजिए, नहीं फर्क पड़ेगा। एटलीस्ट जब तक ये क्योर नहीं होता है, कंप्लीटली कवर्ड फुटवेयर ही पहनिए एंड आपको ग्रेजुअली दिखेगा कि वो ठीक भी हो रहे हैं और वो परेशानी में आप एड ऑन नहीं कर रहे हैं। चौथा रीज़न हो सकता है और डेफिनेटली होता है शावर में नहाना। देखिए, मैं इतने सारे लोगों से मिल चुकी हूँ जिनको, अ, टब, बाल्टी एंड स्टूल में बैठकर नहाने का जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल एलियन लगता है, क्योंकि उन्होंने हमेशा शावर में खड़े होकर ही नहाया है। Now there is nothing bad in it, लेकिन, अ, हमेशा नहाने का सही तरीका है इत्मीनान से बैठ के और मग की हेल्प से आप अपने बॉडी पार्ट्स को क्लीन कीजिए। ये थॉटफुलनेस चाहिए। शावर में हम सिर्फ शैम्पू करते हैं, हल्का सा अपना यू नो, अपर बॉडी को, अ, वॉश कर लिया एंड दैट्स इट। इसके रेमेडियल एक्शन के तहत आपको बैठ कर नहाना चाहिए, प्यूमाइस स्टोन या किसी भी तरह का फुट स्क्रेपर लेना चाहिए और नहाते समय अच्छे से अपनी एड़ियों को वॉश करना चाहिए, घिसना चाहिए एवरी सिंगल टाइम। जी, एवरी सिंगल टाइम। अगर आप वो हल्की सी भी परत अपनी एड़ियों में जमने ही नहीं देंगे डेड स्किन की, तो आपकी एड़ियों में कभी कोई परेशानी होगी नहीं। वहाँ इतनी ज़्यादा डेड स्किन एक्यूमुलेट हो जाती है कि लिटरली, अ, स्किन वहाँ पर फट जाती है, क्रैक आते हैं, लिटरली इतने डीप डीप क्रैक्स होते हैं। वो सिर्फ इसीलिए है कि आपकी जो डेड स्किन है वो इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो बैठिए, बैठ कर नहाइए, इत्मीनान से अपने पैरों को भी वॉश कीजिए एंड मेक श्योर कि आप वहाँ डेड स्किन एक्यूमुलेट नहीं होने दे रहे हैं। क्योंकि अगर आपको ऐसे जन है कि भाई हम तो बैठकर नहीं नहा सकते, हमारे पास टाइम नहीं है, दिस दैट, हम खड़े होकर शावर में ही कंफर्टेबल हैं, तो आप लोगों के लिए ऐसा एक प्रोडक्ट आता है जिसके नीचे, अ, एयर सकर्स होते हैं। इसको आप एग्जैक्टली अपने शावर हेड के नीचे लगा सकते हैं तो ये चिपक जाता है। इसमें हल्के हल्के सॉफ्ट ब्रिसल्स हैं जिन पर खड़े होकर आप नहाइए और एटलीस्ट नहाते नहाते इस पर अपने पैरों को घिस लीजिए, तो ज़्यादा तो नहीं पर थोड़ा बहुत आपका जो एड़ी है, आपके जो, अ, डस्ट कलेक्ट हो जाती है जो कि वॉश ऑफ नहीं हो पाती है, उसको आप क्लीन कर पाएंगे और आपकी एड़ियों की जो हेल्थ है उसके लिए काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आपको ग्रेजुअली दिखते रहेंगे। मौसम में परिवर्तन की वजह से अगर आपको ये परेशानी है तो बहुत ही आसान है, आपको बहुत छोटे छोटे पेडिक्योर्स पर इन्वेस्ट करना है, ल्यूक वार्म वाटर में पानी को डिप करना है, उसके बाद अच्छे से कॉटन टाल से इसको स्क्रब ऑफ करना है और उसके बाद आप बहुत ही हाइड्रेटिंग मॉइस्चराइजर्स या ऑयल्स का एप्लीकेशन अपने पूरे पैरों में कर सकते हैं, इसे रहने दे सकते हैं फॉर सम टाइम और फिर आप देखेंगे कि आपके पैरों में जो क्रैक्स हैं वो हील हो रहे हैं। क्लोज्ड ऑब्वियसली आप कवर्ड स्लिपर्स पहनेंगे, कवर्ड फुटवेयर पहनेंगे तो ये हीलिंग होती रहेगी and you'll be really happy. अब मैं आपके साथ एक बेसिक रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो कि हर कोई अपने लिए फॉलो कर सकता है। अगर आपको बहुत सिवियर cracked heels फिलहाल हैं तो आप यहाँ से शुरुआत कर सकते हैं। इस रेमेडी को आप ऑल्टरनेट डेज ट्राई कीजिए इनिशियली और फिर आपको आइडिया हो जाएगा कि कितना समय आपको और करना है और फिर आप बाकी रेमेडियल एक्शंस कर सकते हैं। इस रेमेडी को प्रिपेयर करने के लिए सबसे पहले आपको अपने पैरों को अच्छे से वॉश करना है क्योंकि गंदे पैरों में कोई रेमेडी नहीं की जा सकती है। इसके बाद आप अपने पैरों को एक कॉटन टाल से, जी हाँ अब हमें खुरदरा टाल चाहिए, माइक्रोफाइबर नहीं चाहिए, और एक कॉटन टाल से अच्छे से अपने पैरों को रगड़ के साफ कीजिए ताकि जो डेड स्किन ऊपर की एक्यूमुलेटेड है वो तो वैसे ही हट जाए। डन। इसके बाद अब एक मिक्सचर आपको रेडी करना है जिसके लिए दो से तीन बड़े चम्मच चाहिए मस्टर्ड ऑयल। जी हाँ, वही सरसों का तेल जो हमारे दादी नानी as moisturiser, as sunscreen, as every beauty product use करते थे। ये बहुत कारगर चीज़ है आपके स्किन को फिक्स करने के लिए। तो ये आप ले लीजिए, हल्का गुनगुना कर लीजिए और इसमें आपको लेना है आपका दूसरा ingredient which is a melted wax. देखिए मार्केट में प्योर मेल्टेड वैक्स मिलती है विच इज़ वेरी, जिसे कहते हैं ना मेडिकल ग्रेड का होता है, वो आप ला सकते हैं। नहीं है तो सिंपल वाइट कैंडल जो घर पर है, वाइट कैंडल, उसकी वैक्स आप ले सकते हैं। बहुत थोड़ी सी, अप्रॉक्सीमेटली दो चम्मच हमें यहाँ चाहिए। इसको आप डबल बॉयलर मेथड से मेल्ट कर लीजिए। कुछ लोग डायरेक्टली सरसों के तेल में कर देते हैं, लेकिन तेल बहुत तेज़ गर्म करना पड़ता है उसके लिए, which I will not recommend. तो आप अलग से इसको डबल बॉयलर मेथड से मेल्ट करके और फिर सरसों के तेल में लीजिए, मिक्स कर लीजिए और इसमें ऐड कीजिए आधा चम्मच टर्मरिक यानी कि हल्दी। हल्दी एंटीसेप्टिक होता है, एंटी माइक्रोबियल होता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है, मतलब आपके पैरों में कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या है उसको हील करने की क्षमता रखता है। तो तीनों चीज़ों को आप अच्छे से मिला लीजिए। जब ये हल्का गुनगुना है आप उसी समय इसको अपने पैरों के नीचे तले पर अच्छे से लगा लीजिए। बिल्कुल you know जो क्रैक्ड पोर्शन है उसको तो और अच्छे से मसाज करते हुए लगाइए और इसके ऊपर आप एक पॉलीथीन पहन लीजिए, शावर कैप है तो शावर कैप लगा लीजिए and let it be. Purpose ये है कि हवा नहीं लगनी चाहिए, कोई एक्सटर्नल फैक्टर आके उस पर मिक्स एंड मैच नहीं होना चाहिए। तो आप उसको बंद करके रख लीजिए for approximately ten to fifteen minutes, ज़्यादा भी रख सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। और उसके बाद आप इस पॉली बैग को हटाएंगे, पॉलीथीन को हटाएंगे और अच्छे से अपने पैरों को क्लीन करेंगे विद कोई भी कॉटन क्लॉथ या कोई भी वेस्ट चीज़ है आपके पास, उससे आप इसको क्लीन कर देंगे। क्लीन होना चाहिए वो कपड़ा बस। अच्छे से क्लीन करने के बाद अगर आपके पास ये मॉइस्चर सॉक्स है बहुत आसानी से सभी चीज़ों का लिंक जो मैंने यहाँ डिस्कस करा है या मेंशन भी करा है वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप अपने लिए परचेज कर सकते हैं। ये मॉइस्चर सॉक्स, जेल सॉक्स कहा जाता है इनको। इनके अंदर एक जेल होता है, तो इसके अंदर आप मॉइस्चराइजर डाल के, तेल डाल के इस सॉक्स को पहन सकते हैं, तो वो प्रोलॉन्ग्ड वे में आपके पैरों में रहता है। इन सॉक्स को आप डायरेक्टली भी पहन सकते हैं, चाहे तो आप इसके अंदर मॉइस्चराइजर डाल के और फिर अपने पैरों को पहना सकते हैं, पैरों को पहना सकते हैं और रख सकते हैं for two to three hours. Overnight के लिए कभी सॉक्स नहीं पहनते, आपका बॉडी टेम्परेचर पैरों से भी रिलीज होता है। देखा ना, जब ठंडी लगती है एक पैर बाहर निकाल दो तो नॉर्मलाइज हो जाता है। जी हाँ, आपके शरीर का वेंटिलेट सॉरी आपके शरीर का वो है, वो क्या बोलते हैं उसको, एग्जॉस्ट फैन, हाँ बस वही है। तो उसको बंद नहीं करना कभी भी, लेट इट बी ओपन। तो वो जेल सॉक्स आप पहनेंगे और रहने देंगे टू टू थ्री आवर्स। फिर जब आप अपने इस जेल सॉक्स को हटाएंगे, दिल खुश हो जाएगा कि एक ही बार में इतना बढ़िया रिजल्ट मिल गया। जी हाँ, डेफिनेटली मिलेगा और डिसिप्लिन रहेंगे तो ऐसी परेशानी you know इतनी ज़्यादा सिवियर आएगी ही नहीं। That should be your motto कि उतना परेशान अपनी बॉडी को हमें नहीं करना है। अब मैं आपके साथ कुछ प्रिकॉशनरी मेजर शेयर कर रही हूँ ताकि ये प्रॉब्लम आपको हो ही ना। सबसे पहला प्रिकॉशनरी मेजर है कि हमेशा कॉटन सॉक्स पहनिए। It's very important. सर्दी है, गर्मी है, कॉटन सॉक्स में इन्वेस्ट कीजिए। कॉटन ब्रीदेबल मटेरियल होता है। हमारी बॉडी हर वक्त, हमारे जो कोशिकाएं हैं वो ब्रीथ कर रहे हैं, रेस्पायर कर रहे हैं, तो कॉटन वो प्रोसेस चलने देता है। जहां आप वुलन सॉक्स पहनते हैं वो एयर का एक you know blockage हो जाता है और हमारी स्किन ब्रीथ नहीं कर पाती है। तो प्लीज मेक श्योर कि आप कॉटन सॉक्स ही पहने। Number two, please invest in a good pumice stone. अब प्यूमाइस स्टोन हो चाहे फुट स्क्रेपर हो, वेगा के तो इतने सारी चीज़ें आ चुकी हैं मार्केट में। आ, कुछ जो मैं यूज़ कर चुकी हूँ, कर रही हूँ, उनके लिंक नीचे मिल जाएंगे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। उनका इस्तेमाल कीजिए एवरी सिंगल टाइम। जब आप नहाएं, हल्का सा नीचे एड़ियों को you know थोड़ा सा घिस दीजिए प्यूमाइस स्टोन से या जो भी स्क्रेपर आपके पास है, और आप देखेंगे कि आपके स्किन जो डेड स्किन एक्यूमुलेशन है वो बहुत सिवियर आपके पैरों में हो ही नहीं रहा। Number three, towel for your feet. It's very important कि आप अपनी एड़ियों को साफ करें एक तौलिए से। तो जब भी आप आएँ, आपके जहां से भी आप नहाकर बाहर आते हैं जिस एरिया से, उसके बाहर एक टाल लगा दीजिए और अच्छे से अपने पैरों को रगड़िए, ताकि नहाने की वजह से जो स्किन सॉफ्ट हो गई है, कॉटन टाल पे रगड़ने से वो आराम से निकल जाएगी और आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो फेस टाल तो हम सब रेडी रखते हैं अलग से, एक फीट टाल भी रख लीजिए, nothing like. Number four, regular pedicures. देखिए, अब आप पेडिक्योर में पार्लर में जाके कराना चाहते हैं वो कराइए, अदरवाइज मैं बहुत सारे पेडिक्योर मैनिक्योर एट होम घर पर आपके साथ डिस्कस कर चुकी हूँ। एक ही जगह पर बैठ के इत्मीनान से अपने पैरों को, हाथों को साफ कीजिए एंड आप देखेंगे कि आपके पैर एक तो बहुत खूबसूरत हो रहे हैं और इतनी बुरी हालत नहीं हो रही है कि एकदम ही क्रैक हो जा रहे हैं आपके पैर। They'll be really really happy. Number five, occasional foot peels. देखिए, मैंने एक फुट पील की वीडियो अपने शॉर्ट्स चैनल पर शेयर की थी, आप जाकर उसे चेकआउट कर सकते हैं।
बहुत सारे लोगों को पसंद आई, बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आई। लेकिन अगर आप पेडिक्योर में इन्वेस्ट नहीं कर पाते हैं या नहीं जा पाते हैं या टाइम नहीं है या जो भी रीज़न है, तो फुट पील कभी कभार इज़ जस्ट परफेक्ट। लाइक आपके पैरों का जितनी भी डेड स्किन है वो पील ऑफ हो जाती है एंड आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है। तो ये उन लोगों के लिए कारगर है, ओके है, जो पेडिक्योर मैनिक्योर नहीं कर सकते, किसी चीज़ पे इन्वेस्ट नहीं कर सकते, तो occasional foot peels are good for you. Number six, no peeling. देखिए बहुत सारे लोग होते हैं जिनको स्किन पील करने में बहुत मजा आता है। मैं कई बार अपने ये नाखूनों के पास पील कर देती हूँ गलती से, लेकिन कुछ लोग तो लिटरली इतने एडिक्टेड होते हैं कि पैरों पे जो स्किन होती है उसको भी पील कर देते हैं। वो नहीं करना। जितना आप अपनी स्किन को डैमेज करते रहोगे उसको हील करने में उतना और टाइम लगेगा। तो क्यों ऐसी चीजें करनी है? बिल्कुल नहीं। ये प्रिकॉशन सबसे इंपॉर्टेंट है कि no peeling at all. Last but definitely not the least, क्योंकि क्लीनलीनेस के मामले में जितना किया जाए कम ही होता है, इसके आपको एवरी सिंगल नाइट सोते समय अपने पैरों को मॉइस्चराइज करना चाहिए विद अ ब्लेंड ऑफ सरसों का तेल एंड कैस्टर ऑयल। आप मिक्स करके बेड के साइड में रख सकते हैं और रात को सोते समय बस थोड़ा सा लेकर अपने पैरों के नीचे अच्छे से मॉइस्चराइज कीजिए। बहुत सारे लोगों का कैलकुलेशन स्टार्ट हो गया होगा कि चादर गंदी हो जाएगी या स्मेल आएगी या समथिंग ऑफ दैट सॉर्ट, लेकिन यकीन मानिए आपको इतना नहीं लगाना है कि यू नो ट्रांसफर कर दें कहीं और, सिर्फ इतना कि पैर मॉइस्चराइज हो जाएं। और इसके रिजल्ट्स आपको विद इन अ वीक दिख जाएंगे कि आपके पैर इतने सॉफ्ट हैं कि लिटरली आपको कई बार ऐसे चलते चलते लगेगा फिसल तो नहीं जाएंगे अपने पैर में। मजाक नहीं कर रही हूँ मैं, मैंने बॉइंग टॉइंग लगाया होगा शायद, लेकिन it is going to be perfect. Give it a try and see for yourself. तो जल्दी से मुझे नीचे लिखकर बताइए कि जितने भी पॉइंटर्स, जितने भी रेमेडियल एक्शन मैंने यहाँ आपको बताए हैं, आप किन चीज़ों को अडॉप्ट करने वाले हैं और अपनी cracked heels को फिक्स करने वाले हैं। अगर आपको प्रेजेंटेशन पसंद आई है तो do give it a thumbs up, नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मैं ऐसे ही बहुत सारे मैजिक यहाँ लेकर आती रहूंगी और आपको एंटरटेन करती रहूंगी। Lots of love, see you in the next one.